हेलो दोस्तों, Radhika Mobile Repair में आप लोग का स्वागत है। मेरे पास में Jio Phone का चार्जर है जो कि चार्जिंग नहीं लेता है। तो इसमें क्या दिक्कत है आप लोग को इस वीडियो में फुल जानकारी देंगे, इसलिए आप लोग इस वीडियो को पूरा देखिए। मेरे पास में मोबाइल भी है, एक दूसरी चार्जर इसमें लगाते हैं और इस मोबाइल को पहले चार्ज करते हैं। आप लोग इस वीडियो को पूरा देखिए और समझिए। देखिए ये इसमें चार्ज कनेक्ट हो गया, यानी लेने लगा चार्ज, यानी ये चार्जर सही है। इसी बोर्ड में ये चार्जर लगाते हैं। इसमें क्या होता है, क्योंकि चार्जर खोलने से पहले प्रॉपर चेक करना पड़ता है। देखिए इसमें कनेक्ट नहीं हुआ, शायद पिन भी ख़राब हो सकता है चार्जिंग वाला चार्जर का। तो सबसे पहले इसका पिन से जो आउटपुट निकलता है फाइव पॉइंट कुछ निकलता है, उसको सबसे पहले चेक करते हैं कितना निकल रहा है। देखिए टू पॉइंट निकल रहा है वन, इसमें कोई भी मोबाइल चार्ज नहीं होगा, कम से कम फाइव वोल्ट निकलना चाहिए। और देखिए दूसरी वाला चार्जर जो कि चार्ज ले रहा है, इसमें फाइव पॉइंट कुछ निकल रहा है ना, फोर, तो यही है five point four one two इतना निकलना चाहिए। तो देखते हैं इसमें कहाँ से क्या दिक्कत है। ये चार्जर उड़ा नहीं है क्योंकि वोल्टेज निकल रहा है। देखिए इसमें जो अंदर एलईडी लाइट दिया है जो बिल्कुल जल रही है, देखिए। तो इसमें प्रॉब्लम क्या है आप लोग को देखिए इस वीडियो को और समझिए, और आप लोग भी रिपेयर कीजिए, क्योंकि अधिकतर चार्जर उड़ता है तो मोबाइल टेक्नीशियन के पास ही पहुंचता है। तो हमारे पास बहुत सारे चार्जर आता है। देखिए इसको सब सबसे पहले कैपेसिटर वगैरह चार्ज रहता है, इसको डिस्चार्ज कर दिए। और इसमें सबसे पहले गौर करना होगा कि क्या हो, प्रॉब्लम हो सकता है। आप लोग प्रॉपर काम करते रहिएगा बराबर, तो नॉलेज ऑटोमेटिक आ जाता है कि वोल्टेज आउटपुट नहीं निकालने के कारण कहाँ से दिक्कत होता है। तो आप लोग इस वीडियो में ही बताएंगे।
पहले देखिए कहीं कोई कैपेसिटर वगैरह फूला वूला नहीं है, लीकेज किया हुआ नहीं है, ऐसे फ्रेश दिख रहा है बिल्कुल, कहीं तो ऐसा दिख नहीं रहा है। लेकिन सबसे पहले जो यही कैपेसिटर को रिमूव करते हैं, क्योंकि आउटपुट के लिए यही कैपेसिटर है। और फर्स्ट वाला तो फिल्टर कैपेसिटर है, ये भी फिल्टर ही करता है, पर ये आउटपुट के लिए है। तो आउटपुट में मेरा वोल्टेज कम मिल रहा है, तो ये कैपेसिटर शायद लीक हो गया होगा, पता चल जाएगा। अभी मेरे पास में वही 10 वोल्ट और 470 यूएफ का है, और ये भी वही है। देखिए 10 वोल्ट 470 यूएफ का है। तो पहले इसको लगाते हैं दूसरी वाला। इस वोल्टेज का प्रॉब्लम अधिकतर कैपेसिटर से ही रहता है। तो देखिए ये माइनस के लिए है नेगेटिव, और उधर वाला है पॉजिटिव। तो उसी दिशा में आप लोग भी लगाइएगा। देखिए ये माइनस ब्लैक वाला जो दिख रहा है ये माइनस है, इधर माइनस लगाना है, जो कि लकीर दिया हुआ है वो माइनस होता है, और जिस साइड लकीर नहीं दिया रहता है वो प्लस होता है। तो इसको भी लगा दिए हैं, थोड़ा साफ कर देंगे कि कोई भी काम कीजिए क्लीन करना पड़ता है। तो देखते हैं एक बार इसको लगा के चेक करते हैं। चलिए बोर्ड में इसको लगाते हैं। देखिए जल गया। जल तो खैर पहले भी रहा था, एलईडी बोर्ड इसका जल रहा था, चार्जर का पहले भी जल रहा था, लेकिन क्या है कि सबसे पहले इसको आउटपुट फिर चेक करना है। फाइव पॉइंट से आगे निकलना चाहिए। देखिए फाइव पॉइंट फाइव निकलने लगा। तो कहने का मतलब यही कैपेसिटर इसका जो लीकेज हो गया होगा, लेकिन ऐसा दिख नहीं रहा है, कहीं फूला हुआ भी नहीं है। अब देखते हैं मोबाइल को चार्ज करके चार्ज लेता है या नहीं लेता है, क्योंकि लेना चाहिए। वोल्टेज इसका आउटपुट बढ़िया निकाल रहा है, जितना निकालना चाहिए उतना निकाल रहा है और करना चाहिए।
देखिए कनेक्ट हो गया। और यही चार्जर से पहले कनेक्ट नहीं हो रहा था, चलना चार्ज नहीं ले रहा था। तो दोस्तों मेरा भी मेरा वीडियो शायद आप लोग को ज़रूर अच्छा लगा होगा, तो सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबा कल में सेट कर दीजिएगा, ताकि जो भी नई नई वीडियो अपलोड करेंगे सबसे पहले आपके पास में नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा। और हमारे चैनल में बहुत सारे वीडियो हैं, हर एक तरह का वीडियो मिलेगा, आप लोग जाके देख सकते हैं और कुछ नॉलेज ले सकते हैं। तो मेरा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। जय हिंद, जय भारत।